आती है जो बड़े बिजनिसमेन होते हैं वो नई नई लूत लोते हैं अब अगरवत्ती कहां से आ गई यह बिजनिसमेन हो की देन है अगरवत्ती पुराना में तो कहीं है नहीं करंतों में तो कहीं है नहीं अरे अंतिम समय अर्थी पे भी जिसे अर्थी बनती है उसी बास से उस बांस को भी नहीं जलाते चिता में और हम लोग घर में बांस जलाते जिस घर में बांस जलाए जाते पितर रुष्ट हो जाते जिस घर में बांस जलाए जाते जिनके द्वारा बांस जलाए जाते उनके घर में भूठ प्रेत के साचों का परवेश होता है जिनके गर में बांस जलाए जाते हैं वह अकल है आ जाती है माइंड अपसेट हो जाता है जीवन में रोग आ जाते हैं जब पांस जलते यह अगरवत्ती जलाने वालों के लिए मैं हम बात कह रहा हूं इसलिए अगरवत्ती जलाना बंद करो दूब बत्ती और दीपक जलाना प्रारम करो ये सीखना चाहिए इसमें अगरवत्ती में बांस का प्योग किया जाता है धारमिक मानिता यह है कि बांस को जलाने से वंश की हानी होती है और इस वज़े से लोग दोस्तों जो अगरवत्ती है वहे भी नहीं जलाते हैं इसका दूसरा बड़ा कारण यह है कि बांस जलाने से पेतर दोस लगता है इस वज़े से भी अगरबत्ती नहीं जलानी चाहिए और अंतिम समय यानि जो अर्थी के समय दोस्तों इस बांस का अपयोग होता है और बांस पर ही शवयात्रा निकाली जाती है और उस समय कपाल किरिया भी बांस के द्वारा की जाती है इसलिए भी बहुत से लोग जो अगरबत्ती है वह नहीं जलाते हैं देखिए बांस का उपयोग विवाह में भी किया जाता है उपनेसर्कार में भी किया जाता है और अन्य शुब मौकर पर मंदब तैयार करने में किया जाता है तो एक परकार से या शुबता से भी जड़ावा या नि जितने भी जो हमारी शुब कारिया होते हैं वहे उसमें दिकतर बांस का परियोग होता है इसी विज़े से दोस्तों जो बांस को जलाना हमारी सनातन धरम में वर्जित माना गया है अगरबत्ती से निकलने वाला धुआ सिगरेट के धुए से भी डेड़ गुना ज्यादा खतरना होता है शायद आपको इस बात की जानकारी नहीं होगी कि बहुत सारी कमपनिया अगरबत्ती बनाने में बांस का इस्तिमाल करती हैं और हिंदू धरम में बांस को जलाना वर्ज आप देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बहुत से जो हमारे बाई बहने देखिए लाको लोग जो है इससे अगरबत्ती के वेवेसाइश से जुड़े हुए हैं देखिए हर साल देखिए मैं आपको एक महीने का बता देता हूं देखिए एक महीने में एक हजार करोड स से भी जादा का जो कारोबार है वह अगरबत्ती बिजनस के जरिये जो पूरे भारत वर्स में होता है देखिए अगर में आपको एक छोटा से एक्जाम्पल एक कंपनी का दूंगा देखिए अगरबत्ती अगर इसकी जो टोटल नेटवर्ट माने वह पंद्रह सो करोड से जादा है और दोस्तों यह अकेले जो कंपनी है यह लगबक सतर से जादा देशों में दोस्तों जो अपना अगरबत्ती का वैपार है कर रही है और देखिए अभी के कंपनी नहीं है यह 1948 से जो आपको जो अगरबत्ती बगर मैनुफेक्टरिंग की लाइन में है जैसा कि हम सब जानते हैं पर देखिए यह बात भी सत है कि जो अगरबत्ती जलाना एक हमारे सनातन धरम में वरजीत है तो धीरे धीरे दोस्तों जो हमारे जो हिंदू भेहन भाई है वो भी जागरत हो रहे हैं कि देखिए अगरबत्ती नहीं जलानी चाहिए इसके स्थान पर आगे जाके हमारा बंद हो जाएगा या फिर इसे हमेशा की तरह जैसा चलता रहा है ऐसा चलता रहेगा देखिए मैं आपको एक आपको ब्रांड अगरबत्ती है वह मैंने इसका आपको दे दिया है यानि जो 56 देखिए जो कमपनी है अगरबत्ती बिजनस में ही ग्रो कर रही तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगरबत्ती का बिजनस एकदम से खतम हो जाएगा पर दोस्तों अभी जो धीरे-धीरे जो सनाता धर्म के जो परती जो आस्था और विश्वास दोस्तों बढ़ा है ठीक है धीरे-धीरे लोग जागरुक हो रहे हैं तो बहुत से अक्सर जो लोग हैं उनके मुझसे भी आपने सुना होगा कि भाई जो अगरबत्ती है हमको यूज नहीं करनी चाहिए देखें मैं आपको एक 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 जामपल के दायता से और समझाता हूँ तो आज से लगबग 20 साल पहले की बात है मेरे यहाँ पर दोस्तों दस से लेके ज दोस्तों मेरे जो अगरबत्ती काम है वो शुन्य होता गया क्यों कि दोस्तों लोगों में यह धीरे-देरी मानसिकता आती गई कि भाई जो अगरबत्ती को जलाना तो कि इसमें बास होता है यह सुईकारी नहीं है सनातर धरम में अगरबत्ती को जलाना वर्जित है यानि अ एक टन से ऊपर का प्रोडेक्शन अगरबत्ती का हुआ करता था आज कल के डेट में दोस्तों मेरा अगरबत्ती काम मुश्किल से 10 से लेके 15 परचेंट रहे गया है कि मेरा इतना पड़ा काम है इसके काम हो सकता है आप अगरबत्तई के लिए जाते हो आपको अकसर यह बास सुनने को Milti होगी आपको अगरबती नहीं यह स्निमाल करनी जाहिए तो देखिए बहुत से क्या कर दिया कि भी नहीं होता है कई लोग 8 से एंची मोग 9 निखल रहे हैं कि वह कितना है यह तो तो आग़े आने वाल समय में ही पता लगेगा कि और देखिए इन के ऑगर अगर बत्त्त को आपको फॉलोग करते बंद कर दिया है देखिए मैं एक चोटा सा एक और एक्जेम्पल बताता हूं देखिए मैं एक जगह घूमने गया था आजमगड के पास में एक बहुत बड़ा फेमस जो तीरति स्थर्मान लीजे ठीक है तो महराज गंज है वहाँ पे जो पीर पड़ती है मनलों वहाँ पे हनुमान जी का भी मंदिर है तो एक्जेक्ट मेरे को पता नहीं है देखिए वहाँ पर यह जगह पर दोस्तों रोजाना करीबन हजार दोजार आदमी आरार अगर बत्ती ज होगी इतना यूँज оosphorus गए है और अगर आप इसमें वहाँ पर जाएंगे देखिए तो वह पर जगह जगह दिवारों पर लिखावा मिलेगा और इस स्थान पर अगर बत्ती जलाना वर्जी थे यहां पर अगरवत्ती किरपया ना जलाएं तो जितने भी जो अगर अगरबत्ती का जो काम है धीरे धीरे आने वाले समय में दोस्तों कम होता जाएगा इसके स्थान पर धीरे धीरे भूबत्ती बढ़ती जाएगी तो अगर आप दोस्तों पहले से इस बारे में जागरुक होते हैं तो आपको आने वाले दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं होगी क तो यह जो डर दोस्तों हमारा को हमेशा बना रहेगा कि हमारा अगरबत्ती का बिजनस है वह कहीं बनतों नहीं हो जाएगा तो इससे दोस्तों बचने का इस डर को दोस्तों दूर करने का उपाई के वर एक है कि आप जो है एक है इसके अल्टरनेट जो है वह अपने बिजनस में सामील करिये जिससे जो आपके आने वाले समय में आपको कोई भी दिक्कत ना हो तो ये है हिन